Hi, welcome to learn with HKR. तो गाइज आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा And Function के बारे में और Or Function के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं हम यहाँ पे And Function की कि And Function क्या है और हम इसे किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज आपको याद होगा मैंने आपको Logical Test के बारे में बताया था कि Logical Test से आप कोई भी कंडीशन लगा सकते हो। तो मैं यहाँ पे एक कंडीशन देता हूँ कि इस सेल के अंदर जो वैल्यू है वो 50 से ज़्यादा है तो क्या आ जाए यहाँ पे ट्रू आ जाए, लेकिन 50 से कम है तो क्या आ जाए यहाँ पे फॉल्स आ जाए। और मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ तो यहाँ पे क्या आ गया, ट्रू आ गया, क्योंकि इस सेल के अंदर जो वैल्यू है वो 50 से ज़्यादा है। तो गाइज अगर आपके पास यहाँ पे एक कंडीशन होती है तो आप इसे बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हो। लेकिन गाइज अब अगर मैं यहाँ पे आपको कंडीशन देता हूँ कि इस सेल के अंदर जो वैल्यू है वो 0 से ज़्यादा होनी चाहिए और 100 से कम होनी चाहिए, तो क्या होगा यहाँ पे ट्रू प्रिंट होना चाहिए। तो गाइज कहने का मतलब ये है कि आपको एक ही बार में दो कंडीशन को चेक करना है, क्योंकि गाइज अगर आप यहाँ पे इस तरीके से चेक करते हो equals to this cell greater than equals to 0 और मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ तो यहाँ पे आ जाता है ट्रू आ जाता है। लेकिन अगर मैं इसी के आगे और कंडीशन लगाना स्टार्ट करता हूँ तो वो मैं कैसे कर पाऊंगा। अगर मैं यहाँ पे कॉमा लगाता हूँ और फिर इसे सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे टाइप करता हूँ लेस देन इक्वल्स टू 100 और यहाँ पे एंटर करता हूँ, तो गाइस एंटर करने के बाद इसने मुझे यहाँ पे दिया फॉल्स, जबकि यहाँ पे फॉल्स नहीं आना चाहिए था, क्योंकि गाइस इस सेल के अंदर जो वैल्यू है वो 0 से भी ज़्यादा है और 100 से भी कम है। तो अगर आपको इस तरीके की कंडीशन को चेक करना है तो उसके लिए आप यहाँ पे यूज़ करते हो किसका, एंड का। तो आप क्या करोगे, यहाँ पे लगाओगे इक्वल्स टू और टाइप करोगे एंड। एंड टाइप करने के बाद आप यहाँ पे इसका ब्रैकेट ओपन करोगे तो ये आपसे सबसे पहला Logical Test पूछेगा। तो हमने यहाँ पे इसको सिलेक्ट करा और यहाँ पे Logical Test दिया ग्रेटर देन इक्वल्स टू 0, मतलब हमारी फर्स्ट कंडीशन हमने इसके अंदर दे दी। उसके बाद हम यहाँ पे क्या लगाएंगे, कॉमा लगाएंगे, और जैसे मैं यहाँ पे कॉमा लगाता हूँ तो हमारा फर्स्ट Logical Test तो क्या हो गया, म्यूट हो गया, लेकिन सेकंड Logical Test क्या हो गया, हाईलाइट हो गया। अब हम क्या करेंगे, इस सेल को अगेन सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे कंडीशन देंगे लेस देन इक्वल्स टू 100 और उसके बाद हम क्या कर देंगे, इसका ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। ब्रैकेट क्लोज करने के बाद देखो गाइस यहाँ पे इसने मुझे प्रिंट कर दिया ट्रू, जो कि बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि इस सेल के अंदर जो वैल्यू है वो आपकी 0 से ज़्यादा भी है और 100 से कम भी है। अगर मैं क्या करता हूँ, इस सेल के अंदर वैल्यू को चेंज कर देता हूँ, तो मैंने यहाँ पे टाइप करा 125, तो उसके बाद इसने हमें यहाँ पे आंसर दिया क्या, फॉल्स, क्योंकि ये 100 से कम नहीं है। इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पे कोई माइनस वाली वैल्यू टाइप कर देता हूँ तो भी क्या देगा, ये हमें फॉल्स देगा, क्योंकि ये 0 से ज़्यादा नहीं है। तो गाइस इस तरीके से आप यहाँ पे यूज कर सकते हो And Function का। इसके अंदर क्या होता है, आप मल्टीपल्स कंडीशन दे देते हो और अगर वो सारी कंडीशन क्या हो जाती है, ट्रू हो जाती है, तो ये क्या करेगा, आपको ट्रू रिटर्न करेगा। लेकिन उनमें से एक भी कंडीशन क्या हो जाती है, फॉल्स हो जाती है, तो ये क्या करेगा, आपको फॉल्स रिटर्न कर देगा। और गाइस अब मैं आपको एक्सेल की बेस्ट प्रैक्टिसेस के बारे में बताऊंगा कि अगर आपको कभी भी इस तरीके से कंडीशन को चेक करना है तो आप यहाँ पे डायरेक्ट नंबर ना टाइप करके उस सेल का रेफरेंस दोगे जिसके अंदर आपने नंबर पहले से ही टाइप कर रखा है। इसी तरीके से मैं यहाँ से 100 को भी हटा देता हूँ। 100 को हटाने के बाद 100 वाली सेल का रेफरेंस सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद मैंने यहाँ पे एंटर करा। तो एंटर करने के बाद अभी तो इसने मुझे यहाँ पे फॉल्स दिया, लेकिन अगर मैं क्या करता हूँ, कोई ऐसी वैल्यू डाल देता हूँ जो कि हमारी कंडीशन के हिसाब से ट्रू है, तो इसने हमें अभी भी यहाँ पे ट्रू रिटर्न नहीं करा। क्यों नहीं करा? क्योंकि गाइस हमने यहाँ पे लिख रखा है greater than equals to zero, जबकि यहाँ पे होना क्या चाहिए था गाइस, खाली जीरो। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ग्रेटर देन इक्वल्स टू को हटा देते हैं यहाँ से और एंटर कर देते हैं। और सेम इसी तरीके से मैं इसमें से भी ये लेस देन इक्वल्स टू को हटा देता हूँ और उसके बाद मैं क्या करता हूँ, एंटर कर देता हूँ। तो गाइस अब देखो हमारा यहाँ पे फंक्शन पूरा प्रॉपरली वर्क कर रहा है। और मैंने ऐसा क्यों बोला कि आपको इसका रेफरेंस सेलेक्ट करना है, क्योंकि गाइस अगर आपको कभी भी फ्यूचर में कंडीशन को चेंज करना पड़ गया कि अगर हमें यहाँ पे ग्रेटर देन टेन रखना है तो हम यहाँ पे इस सेल के अंदर नंबर टाइप करेंगे और उसके बाद अगर मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ फाइव और उसके बाद यहाँ पे देखो गाइस इसने अपने आप ही यहाँ पे इसे फॉल्स कर दिया। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे कंडीशन को चेंज कर दिया और हमने यहाँ पे अपने फॉर्मूले के अंदर कुछ भी चेंज नहीं करा। तो गाइस यही बेनिफिट होता है कि अगर आप फंक्शन के अंदर कोई वैल्यू ना देके किसी सेल का रेफरेंस देते हो। तो गाइस अब हमें क्या करना है, इस फॉर्मूले को नीचे कॉपी करना है। तो फॉर्मूले को नीचे कॉपी करने के लिए हम क्या करेंगे, इस सेल के रेफरेंस को क्या कर देंगे, फिक्स कर देंगे। क्योंकि कभी भी अगर आप फंक्शन या फॉर्मूले को एक जगह से दूसरी जगह कॉपी करते हो तो उसका रेफरेंस चेंज हो जाता है। तो हमें किसका रेफरेंस चेंज करना है, इस स्कोर वाली सेल का तो रेफरेंस चेंज करना है, लेकिन इनका रेफरेंस हमें चेंज नहीं करना। तो हमें इन्हें क्या करना है, फिक्स करना है। तो फिक्स करने के लिए आप अपने कीबोर्ड के अंदर प्रेस करोगे एफ फोर, तो क्या होगा, आपकी इस सेल के अंदर डॉलर के सिंबल लग के आ जाएंगे कॉलम और रो के आगे। तो इसका मतलब होता है गाइस ये सेल क्या हो गई, फिक्स्ड हो गई। इसी तरीके से मैं डे सिक्स को भी क्या कर देता हूँ, फिक्स कर देता हूँ। फिक्स करने के लिए हम कौन सी की प्रेस करते हैं, एफ फोर, और उसके बाद मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ। तो एंटर करने के बाद देखो गाइस यहाँ पे फॉल्स दिखा दिया और उसके बाद आप यहाँ पे कॉर्नर पे कर्सर ला के डबल क्लिक करोगे तो डबल क्लिक करने के बाद ये फॉर्मूला आपकी सारी सेल के अंदर अप्लाई हो जाएगा। अब अगर मैं इस सेल के अंदर नंबर को चेंज कर देता हूँ और यहाँ पे दस से नीचे कोई नंबर टाइप कर देता हूँ तो गाइस देखो यहाँ पे भी क्या आ गया, फॉल्स आ गया। इस तरीके से आप And Function का यूज़ कर सकते हो और उसे ऑटोमेट कर सकते हो सेल का रेफरेंस सेलेक्ट करके। और अब बात करते हैं हम यहाँ पे Or Function की कि Or Function क्या करता है। एंड का तो हमें समझ आ गया कि मल्टीपल कंडीशन लेता है और सारी कंडीशन ट्रू होती है तो ट्रू रिटर्न कर देता है, लेकिन अगर एक भी कंडीशन क्या हो जाती है, फॉल्स हो जाती है, तो वो क्या करता है, उसे फॉल्स कर देता है। लेकिन और क्या करता है, तो गाइस बिल्कुल भी टेंशन मत लेना, मैं बहुत जल्दी समझाऊंगा आपको यहाँ पे। तो आप यहाँ पे लगाओगे इक्वल्स टू, इक्वल्स टू लगाने के बाद आपने यहाँ पे टाइप करा और यहाँ पे कर दिया ब्रैकेट ओपन। ब्रैकेट ओपन करने के बाद देखोगे गाइस जैसे हमने एंड के अंदर लॉजिकल टेस्ट दिया था इसी तरीके से बिल्कुल सेम लॉजिकल टेस्ट मांगेगा आपसे जैसे आपने And Function के अंदर दिया था, मतलब मल्टीपल कंडीशन दी थी। लेकिन गाइस अब एंड और और में डिफरेंस क्या होता है मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। जैसे कि मैंने And Function के बारे में लिखा है यहाँ पे return true if all condition are true, और Or Function क्या करता है, return true if any condition is true. कि अगर आपने इसे दस कंडीशन दिए, दस में से एक भी ट्रू हो गई तो और क्या कर देगा आपका, ट्रू कर देगा। जबकि एंड क्या करता है, जब तक सारी कंडीशन ट्रू ना हो जाए तब तक वो ट्रू नहीं करता।
अब मैं आपको और का यूज़ करके दिखाता हूँ तो आपको डिफरेंस अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो हमने क्या कर रखा है यहाँ पे एक छोटी सी टेबल क्रिएट करी और इस टेबल के अंदर दो हेडिंग है, एक है कलर और एक है रिजल्ट। कलर वाली हेडिंग के अंदर हमने यहाँ पे कुछ कलर्स के नेम लिख रखे हैं। मुझे यहाँ पे करना क्या है मैं आपको बताता हूँ कि जिस सेल के अंदर ब्लैक लिखा है उस सेल के सामने यहाँ पे क्या आ जाए, ट्रू लिखा हुआ जाए। इसी तरीके से जिस सेल के अंदर ब्लू लिखा हुआ है उस सेल के आगे भी क्या आ जाए, ट्रू लिखा हुआ जाए। लेकिन अगर किसी सेल के अंदर ब्लैक एंड ब्लू के अलावा कोई और कलर नेम लिखा हुआ है तो उसके आगे क्या आ जाएगा इस फॉल्स लिखा हुआ जाए। तो इससे हम कैसे कर सकते हैं, तो गाइस देखो मैंने यहाँ पे और स्टार्ट करा और स्टार्ट करने के बाद मैंने इस सेल को सिलेक्ट करा और यहाँ पे मैंने इक्वल्स टू लगा दिया और इसके अंदर टाइप कर दिया ब्लैक और इन्वर्टेड कॉमा क्लोज करा, फिर कॉमा लगाया। कॉमा लगाने के बाद अगेन Logical Test मांग रहा है तो हमने यहाँ पे दोबारा सेल को सिलेक्ट करा और अगेन इक्वल्स टू लगाया और इसके अंदर टाइप करा हमने क्या, ब्लू। ब्लू टाइप करने के बाद मैंने यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा को क्लोज करा और अपने और फंक्शन को भी यहाँ पे क्लोज कर दिया, क्योंकि हमारे पास और कंडीशन नहीं है, बस दो ही कंडीशन थी। तो मैंने यहाँ पे इसे क्या कर दिया, एंटर कर दिया और एंटर करने के बाद इसने हमें यहाँ पे क्या कर दिया, ट्रू रिटर्न कर दिया। क्यों करा इसने हमें यहाँ पे ट्रू, क्योंकि हमारे सामने वाली सेल के अंदर क्या लिखा हुआ है, ब्लैक लिखा हुआ है। लेकिन गाइस अब अगर मैं इस फंक्शन को आपको ओपन करके दिखाता हूँ तो फंक्शन को ओपन करने के बाद देखना गाइस हमने इसके अंदर दो कंडीशन दी थी कि अगर ब्लैक हो या फिर ब्लू हो, तो ब्लैक एंड ब्लू में से कोई सी भी कंडीशन क्या हो जाती है आपकी, ट्रू हो जाती है। तो क्या करेगा ये, ट्रू रिटर्न कर देगा। लेकिन अगर दोनों ही कंडीशन क्या हो जाती है यहाँ पे, फॉल्स हो जाती है, तो और क्या करेगा आपका, फॉल्स रिटर्न कर देगा। उसी के साथ मैं यहाँ पे टाइप नहीं करूंगा ब्लैक एंड ब्लू, तो मैं क्या कर देता हूँ, इसे हटा देता हूँ और यहाँ पे सेल का रेफरेंस सेलेक्ट करता हूँ और इसे क्या कर देता हूँ, फिक्स कर देता हूँ। और मैं इसके अंदर भी यही करूंगा गाइस, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि अगर आप इस तरीके से फंक्शन को लिखते हो तो आपका काम काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। और साथ ही साथ मैं इसे भी क्या कर देता हूँ, फिक्स कर देता हूँ। फिक्स करने के बाद मैं इसे यहाँ पे एंटर करता हूँ, तो एंटर करने के बाद देखो गाइस इसने अगेन ट्रू करा। और अगर मैं इसे सारी सेल के अंदर कॉपी करता हूँ यहाँ पे कॉर्नर पे क्लिक करके, तो देखना गाइस सारी सेल के अंदर अप्लाई हो जाएगा। और जहां जहां पर इसे ब्लैक या फिर ब्लू मिलेगा तो वहां पर ये क्या कर देगा, ट्रू कर देगा। लेकिन जहां पर इसे ब्लैक एंड ब्लू नहीं मिलेगा वहां पर क्या कर देगा, फॉल्स कर देगा। और इसी के साथ गाइज आशा करता हूँ आपको And Function भी समझ आया होगा और साथ ही साथ आपको Or Function भी समझ आया होगा। और गाइज वीडियो को एंड करने से पहले मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ एक एक्सरसाइज। और गाइज मैं आपको बता दूं कि एक्सरसाइज सभी लोगों को सॉल्व करनी है और सॉल्व करने के बाद आपका जो फॉर्मूला होगा उसे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे दिखाना है। और अगर आपका फॉर्मूला सही होता है तो मैं आप सभी को शाउट आउट दूंगा। इसी के साथ मैं बताता हूँ आपको एक्सरसाइज क्या है। तो हमने यहाँ पे क्या करा था, लास्ट वीडियो के अंदर ग्रेड निकाले थे। और ग्रेड किस तरीके से निकाले थे कि अगर बच्चे का स्कोर लेस देन 64 होता है, मतलब 64 से कम होता है, तो क्या ग्रेड आएगा यहाँ पे, एफ आएगा।
लेकिन अगर बच्चे का स्कोर 64 से कम नहीं होता तो हमने क्या करा था यहाँ पे अगेन कंडीशन को चेक करा था और कंडीशन क्या थी हमारी 73 कि 73 से कम होता है तो क्या आएगा, डी आएगा, और इसी के साथ 85 से कम होता है तो क्या आ जाएगा आपका सी आ जाएगा, और अगर 95 से कम होता है तो बी आ जाएगा। फिर उसके बाद हमने लास्ट कंडीशन दे दी थी क्या, ए, और फिर उसके बाद हमने इस फॉर्मूले को क्या कर दिया था, क्लोज कर दिया था। फॉर्मूले को क्लोज करने के बाद इसके अंदर कुछ कमी आई है वो मैं आपको बताता हूँ, और गाइस उसी कमी को आपको ठीक करना है एज अ एक्सरसाइज। अब मैं आपको बताता हूँ कमी क्या है कि अगर मैंने इस सेल के अंदर यहाँ पे वैल्यू टाइप करी 125, अब मैंने 125 यहाँ पे टाइप कर दिया और इसने मुझे यहाँ पे ग्रेड निकाल के दे दिया क्या, ए। क्या ये पॉसिबल है कि किसी बच्चे का स्कोर 100 से ज़्यादा आ सकता है? नहीं आ सकता गाइस। तो एक गलती ये है, और उसी के साथ दूसरी गलती है कि अगर मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया माइनस नाइन्टी फाइव तो भी इसने हमें यहाँ पे ग्रेड निकाल के दे दी एफ। तो गाइस ये भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि बच्चे का स्कोर ना तो माइनस में आ सकता है ना ही हंड्रेड से ज़्यादा आ सकता है। तो आपको करना क्या है, बच्चे की ग्रेड तभी निकालनी है जब आपका स्कोर होता है greater than equals to zero या फिर लेस देन इक्वल्स टू हंड्रेड। कहने का मतलब ये है कि आपको ग्रेड तब निकालनी है जब बच्चे का स्कोर जीरो से लेके हंड्रेड के बीच में है। अगर माइनस में वैल्यू आती है तब भी ग्रेड नहीं निकलेगी, और हंड्रेड से ऊपर वैल्यू जाती है तब भी ग्रेड नहीं निकलेगी। और अगर ग्रेड नहीं निकलेगी और इस टाइप की कोई वैल्यू आती है स्कोर के अंदर तो आपको यहाँ पे टाइप कराना है इनवैलिड स्कोर। और गाइस अगर आपको यहाँ पे एक्सरसाइज नहीं समझ आई तो मैं समझाता हूँ आपको कि आपको स्कोर को चेक करना है कि स्कोर अगर ग्रेटर देन जीरो होता है और लेस देन हंड्रेड होता है तो ही क्या निकलेगी यहाँ पे ग्रेड निकल के आएगी। लेकिन अगर स्कोर जीरो से नीचे जाता है या फिर हंड्रेड से ऊपर जाता है तो यहाँ पे आपको प्रिंट कराना है क्या, इनवैलिड स्कोर। और इसी के साथ मैं वीडियो को स्टॉप करता हूँ। लेकिन गाइज मैं आपको दोबारा बता रहा हूँ कि आपको एक्सरसाइज सॉल्व करनी है अगर आपको एक्सेल के अंदर मास्टर करना है, और उसी के साथ एक्सरसाइज को सॉल्व करके आप कमेंट करोगे उस फॉर्मूले को अपनी कमेंट के अंदर टाइप करके। Okay guys, bye bye, thank you.